वीडियो है इसमें मैं आपको एक बहुत अच्छी जानकरी देने वाला हूं कि आजकल आप देख रहोंगे Jio का नेट का स्पीट का बहुत प्रावल्म चल रहा है अब लगातार देखरें के ट्राइन भी अभी एक अपना बयान जारी है कि जियो की स्पीड लगातार स्लो ही होती जा रही है तो जियो ने फिलाल एक ऑफिसियल निव इंटरनेट की अगर इस सेटिंग से आपका फायदा हो या आपकी इंटरनेट की स्पीड बढ़े तो प्लीज वीडियो को लाइक करिये के शेयर करिये को सब्स्राइब जरूर करिये मेरे चैनल को यह चलीए दोस्तों देखते हैं वह segregation, आपक़ की शेटिंग मन जाना को, इसके बाद आपको सिम कार्ड के अंधर यह उपशन की श्मस्राइब इसलिए आपकी मोगल में अलग हो आप लोग में में जो भी देख लिजाए Benign setting में जाना आपको हो सेटिंग में अगरता हे। कर दीजिए APN यहां से नहीं आएगा आपको डिरेक्टली ही जाना पड़ेगा देख लिजेगा यहां आपको SIM यहां आप देख रहा हूंगी जियो की डिफाल्ट सेटिंग यहां पे मैंने सेट की हुई है जो जियो डिफाल्ट देता है इसको क्या करना आपको जाना है अंदर इसको डिलीट कर देना है और एक new APN बनाना है new APN में आप name में रखिए कुछ भी रख सकते हैं name तो कुछ भी रख सकते हैं अपना नाम भी डाल सकते हैं चाहें तो तो मैं तो यहां पे डालना हूं जियो केवल जियो ओके APN में आपको करना है जियो नेट ध्यान से देखिएगा दोस्तों और इसके बाद आपको सेर्वर पर आना है सर्वर पर आपको डालना है www.mostly आपने यूट्यूब के वीडियो में देखा हूं कि APN सेटिंग करते हुए कि यहां पे जारता लोग www.google.com ही डालते हैं लेकिन जीओ ने अब भी रिसेंटली यह जो सेटिंग लांच की है APN सेटिंग इसमें इसने चेंजस की है इसमें चेंजस क्या आप देख लीजे www.google.com नहीं रखना आपको यहां पर रखना www.google.com उसके बाद आपको ओके कर देना है और सीधे MNC यह मेरे मोईल में 871 है आपके मोईल में कुछ भी हो सकता है 858 हो सकता है 841 हो सकता है तो प्लीज इसको मत आप चेंज करिएगा जो है जैसा है वैसा ही रहन दीजेगा फिर इसके बाद आपको APN authentication type में आना है इसको none कर देना है APN type में आना है APN type में आपको not set अटा देना है यहां पर आपको लिखना है default, xcap देख लिए ध्यान से दोस्तों default, xcap यहां ok कर देना है यहां आपको APN protocol मिलेगा APN protocol में IPV4 select करना है एक बार में यह नहीं select होगा इसको दूसरी बार फिर से select करना है तो आगया आप IPV4 APN roaming protocol में आपको IPV4 करना और सेम वैसा ही करना है bearer में आपको आना है bearer में आपको LTE select करना है केवल LTE मेरे में बहुत सारे आपसान आ रहे हैं आपके वाल में इतना सारे नहीं आ रहे होंगे यह आ भी रहे होंगे लेकिन कुछ जितने भी आ रहा हूं उसमें से आपको केवल LTE ही select करना है ओके यहां आपको MVNO टाइप यह है main setting जो जियो ने भी launch की है MVNO टाइप में आपको यहां SPN select करना है और MVNO value इसी निचे आप देख रहे हों यहां आपको GEO 4G लिखना है यह आपको ऐसा लिखना है first later आपका GEO का J आपका capital रहेगा बाकी small रहेगा फिर 4 space for capital G इसको आपको ऐसा ही लिखना है दोस्तों इसके बाद आपको OK कर देना है और setting आप एक बार और देख लीजे APN में आपको GEO NET नेम आपको भी रख सकते हैं servergeo.com यह main है देख लीजेगा APN type default,scap APN protocol IPv4 APN domain protocol IPv4 bearer LTE MVNO type में आपको SPN MVNO value GEO 4G यहां से आपको इसको save कर देना है ऐसे नेट आपको on होई है यहां पर तो दोस्तों मैं भी आपको download करके चलिए मैं अपना phone update मांग रहा था मैं आपको तो वह करके दिखा देता हूँ speed अगर हो रहा है download तो यह देखिए दोस्तों उपर notification panel में देखिए आप 1.6 MB 2.3 MB per second 2.6 3.6 MB per second से download हो रहा है यह देखिए आप यह देखिए दोस्तों 3.5 MB per second इससे आपकी 100% speed body की इसकी guaranteed है अगर यह वीडियो आपको help कर रही हो अगर speed आपकी बड़े तो और ज्यादा ज्यादा share करिएगा दोस्तों पहली वीडियो मेरी please appreciate करिएगा आप लोग गुडबाए दोस्तों